Hey guys welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आशा है कि सभी अच्छे होंगे। और आज मैंने व्लॉग बनाया क्योंकि मेरा मन था तो सुबह मूड अच्छा था, फिर मैंने सोचा चलो आज व्लॉग शूट कर लेती हूँ। तो शुरुआत की मैंने किचन से। यहाँ पे मैं बना रही हूँ सब्ज़ी, घिया की सब्ज़ी बना रही हूँ। और मैंने टमाटर और हरी मिर्ची जो है उनको इसमें अच्छे से पीस लिया है। और अब नवरात्रि हैं तो नवरात्रि में प्याज वगैरह तो डाला नहीं जाता, तो मैं तो जब तक नवरात्रि चलते हैं ना तब तक ऐसे ही सादा जो खाना होता है ना, बिना प्याज का, ज़्यादा तला भुना नहीं होता, इस तरह का खाना बनाती हूँ। और पता है जो ये नवरात्रि होती है ना, अगर हम इसका साइंटिफिक रीज़न भी देखें तो क्या होता है कि इस दिन जैसे हम नौ दिन तक व्रत रखते हैं तो हमारी बॉडी भी डिटॉक्स होती है। हम ज़्यादा तला भुना हुआ प्याज का मतलब ऐसा कुछ खाना नहीं खाते ना जो अगर व्रत भी नहीं रखते तो उन लोग वो उन लोगों की भी ना जो बॉडी होती है वो डिटॉक्स हो जाती है और हम फिर से ना रिफ़्रेश हो जाते हैं अपनी लाइफ को जीने के लिए। मेरा तो ये मानना है। और मैंने नवरात्रे सारे रखे हुए हैं, सारे फास्ट मैं करने वाली हूँ। और चलो आगे अब देखते हैं क्या काम करना है। अब किचन का काम तो हो ही गया है, तो अब मैंने योगा करना स्टार्ट कर दिया है। पहले मैंने सब्ज़ी बना दी थी, उसके बाद मैं बैठ गई थी अपना योगा करने। और सीरियसली मैं बताऊँ तो मुझे लग रहा है कि मेरा जो वेट कम हुआ है वो योगा करने से बहुत ज़्यादा कम हुआ है। मैंने डाइट की और बहुत मतलब मैंने बहुत सारे यूट्यूब से भी जो डाइट प्लान्स हैं उनको भी फॉलो किया, डाइट भी की, फिर भी मुझे अपने आप में कोई भी फ़र्क नहीं नज़र आया। लेकिन जब से मैंने योगा करना स्टार्ट किया है तो मैं मेंटली और फिज़िकली दोनों तरह से फ़िट हो गई हूँ। तो यहाँ पे मैंने जो क्लासेस देखी थी ना उसमें यूट्यूब पे, तो वही मैं उनको रिपीट कर रही थी, याद कर रही थी कैसे कैसे क्या था। और मुझे लगभग 20-25 दिन हो गए ऐसे योगा करते हुए। और आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप में से कौन-कौन योगा करता है। और जब हम स्टार्ट करते हैं ना योगा करना तो बहुत आलस आता है, बहुत बोरिंग सा लगता है, लेकिन पाँच छः दिन में ना इसकी हैबिट हो जाती है और इसको करने से ना एक अलग ही मन को शांति मिलती है और हमारी जो पर्सनैलिटी होती है ना वो और ज़्यादा निखर के बाहर आती है। और मैं आपको यही कहूँगी, अगर आपने कभी योगा नहीं किया है तो एक बार मेरे कहने पे ज़रूर ट्राई करना, आपको फ़र्क जो है अपने आप में बहुत ज़्यादा दिखाई देगा। आप बहुत ज़्यादा खुश रहने लग जाओगे, हर एक चीज़ को एंजॉय करने लग जाओगे और बहुत ही ज़्यादा खुश रहोगे अपनी लाइफ में, हेल्दी रहोगे। मानसिक और शारीरिक दोनों तरह का जो आपको स्वास्थ्य है वो योगा के द्वारा प्राप्त होगा। और मैंने एक वीडियो में देखा था कि जब हम योगा कर लेते हैं ना तो लास्ट में अपने ऐसे हथेलियों को मसल के और ऐसे अपने फेस पे लगाते हैं ना, तो आइज़ पे और फेस पे, तो हमारे जो डार्क सर्कल होते हैं वो कम हो जाते हैं। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरा वेट कम लग रहा है या नहीं लग रहा। मुझे तो अपना वेट बहुत ज़्यादा कम लग रहा है। और बस आप ये टी शर्ट को इग्नोर कर देना क्योंकि मैंने इससे पहले किचन में काम किया था ना, तो उस वजह से ये थोड़े से आटे की और सब्जी की इस तरह से ही लग गए। आपको तो पता ही होगा किचन में काम करते हैं तो कितना भी बचाओ ऐसे हो ही जाता है।
तो आगे बढ़ते हैं अब। अब हम कर लेते हैं किचन की सफ़ाई। किचन की क्या पूरे घर की सफ़ाई करनी थी। तो सबसे पहले मैंने पूरे घर में लगा दी थी झाड़ू और झाड़ू लगाती हूँ ना मैं तो ऐसे ही खड़े होके लगाती हूँ, लेकिन जब पोछा लगाती हूँ ना तो जैसे मैंने पहले भी मेरी वीडियोस में आपने देखा होगा, मैं हमेशा बैठ के ही पोछा लगाती हूँ। उससे हमारा जो पेट होता है ना वो कभी भी बाहर नहीं आता और जब टमी बाहर आ जाता है ना तो आप कुछ भी ड्रेस पहनते हो इंडियन या वेस्टर्न, वो आप पे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। और मुझे जो टमी बाहर निकली होती है ना वो बिल्कुल पसंद नहीं है। मतलब वेट कहीं से भी बढ़ जाए वो मैनेज हो जाता है, लेकिन जब पेट बढ़ जाता है ना तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। कोई भी कपड़े में आप फिट नहीं हो पाते हो, आपकी पर्सनैलिटी जो होती है ना पूरी तरह से बिगड़ जाती है। तो मेरा व्रत था, मैं नहा धो के मैंने खीरे खाए थे और मैं व्रत जो कर रही हूँ ना इसमें मैं बिल्कुल भी बाहर की कोई भी चीज़ नहीं खाती। फ्रूट खाती हूँ, खीरे खा लेती हूँ, लस्सी पी लेती हूँ, जो भी चीज़ें होती है ना घर की ही खाती हूँ, बाहर से कुछ भी नहीं लेके आती ना बिल्कुल ऑयली जैसे कि वो होता है ना कुट्टू के आटे की पूड़ी वगैरह वो भी नहीं बनाती। और ये देखिए आज गली में ना ऐसे कपड़े बेचने वाला आया हुआ था, तो मैंने ऐसे कुछ तीन पीसेस लिए हैं। ये मैंने लिए हैं, मैं ऑनलाइन जो सिलाई की क्लासेस है ना वो देख रही हूँ, तो मेरे को चस्का लगा है सिलाई सीखने का। मशीन तो मम्मी की रखी है घर पे, तो मैंने कपड़े ख़रीद लिए थे। ये मैंने तीन कपड़े ऐसे ख़रीदे थे सात सौ या आठ सौ में, मेरे को याद नहीं है प्रॉपरली, सात सौ या आठ सौ में ऐसे ख़रीदे थे। ये एक मैंने ग्रीन लिया था, एक वो जो रेड दिखाई दे रहा है ना वो रेड नहीं है, वो पिंक है, बहुत अच्छा वाला पिंक। और उसके बाद मैंने एक ये वाइट ले लिया था कि मैं अब ट्राई करूँगी इनको। अब जैसे रात को जब फ्री हो जाऊँगी ना तो मैं बैठ जाती हूँ उन कपड़ों को लेके, सिलाई मशीन को लेके, कुछ ना कुछ कलाकारी करती रहती हूँ। मैंने आज तक कभी सिलाई नहीं सीखी, कभी कुछ भी नहीं किया, बस ऑनलाइन देखती हूँ और फिर जैसे जो बनता है बना लेती हूँ। तो जो भी मैं बनाऊँगी आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और अब मैं यहाँ धूप में बैठी हूँ, एक तो फास्ट रखने की वजह से भी शायद इस वजह से भी मुझे ना बहुत वीकनेस फील हो रही है, कुछ मुझे फीवर भी है आज, तो इस वजह से मैं धूप में बैठी हूँ। और कई दिनों के बाद धूप निकलती है ना तो बहुत अच्छा लगता है। बारिश का मौसम था और आज खिली खिली धूप थी ना तो बहुत अच्छा लग रहा था। और ऐसे ना सन बाथ लेना भी चाहिए। और अब मैं जा रही हूँ मार्केट, मार्केट जाना मैं कैसे छोड़ सकती हूँ, तो मैं जा रही हूँ मार्केट। अक्षय मुझे यहाँ छोड़ देंगे मुंडका तक, उसके बाद मैं मेट्रो से या फिर देखेंगे कैसे मैं जाऊँगी। और यहाँ पे मैं शॉपिंग कर रही हूँ कुछ अक्षय के लिए, कुछ टी शर्ट और कुछ अपने लिए। तो मैं यहाँ से क्या-क्या ख़रीदने वाली हूँ, क्या-क्या नहीं ख़रीदने वाली हूँ, वो सब आप मेरी अलग आ, मतलब इसके लिए अलग वीडियो देखेंगे। तो मैंने जो भी शॉपिंग की है उसके लिए मैं वीडियो बना दूँगी। यहाँ पे मैं बैठी हूँ अपनी थोड़ी सी पढ़ाई करने और प्रव्या भी आ गई है साथ में। और ये जो देखती है ना उसी को कॉपी करती है। इसने देखा कि मम्मा बैठी बैठी हुई हैं, पढ़ाई कर रही हैं, तो ये भी अपने कॉपी और पेन उठा लाई और ये भी साथ में बैठ गई थी।
ये देखो कितने ध्यान से देख रही है, जैसे इसको सब समझ आ रहा है। और ये अब इसका पढ़ के मन भर गया है तो ये देखो मेरे को कैसे परेशान कर रही है। अब एक बार इधर बैठेगी, एक बार उधर बैठेगी, फिर ऐसे ही परेशान करेगी। और शादी होने के बाद और बच्चा होने के बाद थोड़ा पढ़ाई करना थोड़ा सा टफ है। टफ है, नामुमकिन नहीं है, मुश्किल है, लेकिन असंभव नहीं है। अगर हम चाहें तो कुछ भी कर सकते। आज के व्लॉग में बस इतना ही। Thank you.